Hello everyone, welcome back to my channel 777 Soul Tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ, टॉपिक है आ, मैं आज काली माँ की तरफ से आपके लिए गाइडेंस पता करूँगी। काली माँ आपके साथ क्या गाइडेंस शेयर करना चाहेंगे, क्या बताना चाहेंगे, क्या मैसेजेस आपको देना चाहेंगे, ये मैं आज रीडिंग करूँगी। मैंने कभी भी काली माँ की तरफ से गाइडेंस पता नहीं की है, तो आज मैं अपने 777 Soul Tarot पे पहली बार ये रीडिंग कर रही हूँ और देखते हैं काली माँ की तरफ से क्या गाइडेंस और ब्लेसिंग्स आ रही है आपके पास। तो स्टार्ट करते बिना देर करें और देख लेते हैं क्या आता है। और गाइज ये timeless reading है, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप आराम से देख सकते हैं, आपकी हेल्प हो सकती है यहाँ से। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या काली माँ आपको बताना चाहेंगे? एक कार्ड आ गया, seven of swords, seven number सबसे पहले आया हमारे पास। Okay, we have ace of pentacles, judgement, eight of wands, queen of wands, four of pentacles, four of swords, king of cups, two of swords and ace of cups. यहाँ से है टेन ऑफ कप्स। कप्स के कार्ड बहुत ज़्यादा हैं और यहाँ पर है um, या सोर्ड्स के कार्ड्स भी हैं, कप्स के कार्ड हैं और वी हैव वॉन्ड्स। तो यहाँ पर फायर, फायर, एयर और वाटर एनर्जी बहुत स्ट्रांग है, लेकिन अर्थ एनर्जी भी है। अर्थ में स्पेशल हमारे पास यहाँ पर टॉरस है। बाकी Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius and Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus और विर्गो और कैप्रिकॉन भी हो सकते हैं, बिकॉज ये सबके लिए रीडिंग है। काली माँ की तरफ से क्या ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए। तो यहाँ से भी जल्दी से कार्ड्स थोड़े से निकाल लेते हैं और फिर स्टार्ट करते हैं। We have Lady Venus, Lady Nada, wow, we have Mercury, we have uh, Mother Mary. एक कार्ड यहाँ से है, wait a second.
And we have hope. Wow, तो हमारे पास आर्के एंजल की तरफ से भी कार्ड्स आ गए हैं और बाकी टैरो से भी मैंने कार्ड निकाल दिए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस देखिए, जितनी भी टेंशन्स हैं, जो भी आपकी चिंताएं हैं जो आपको खा रही है, सबसे पहले तो वहाँ से आपको फ्री होना पड़ेगा। पहले ही सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड हो गया, आया है यहाँ पर, जो कि बता रहा है कि कुछ सिचुएशन से आपको मूव ऑन करने की ज़रूरत है। ऑल द टाइम सारी चीज़ों को कैरी नहीं कर सकते, कुछ छोड़कर चलना पड़ेगा, ठीक है। यू आर ह्यूमंस, हम सारे के सारे ना इंसान हैं, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें हम हर चीज़ को बैलेंस नहीं कर सकते, कर सकते हैं लेकिन हर चीज़ को साथ लेके चलना इट इज़ नॉट पॉसिबल. आप चाहते हैं कि आप एक प्रोजेक्ट पर भी काम कर लें, आप चाहते हैं इसी के साथ साथ आप अपना ट्रिप भी कर लें, तो नहीं, अगर आपको ट्रिप करनी है तो थोड़े टाइम के लिए प्रोजेक्ट को आपको ब्रेक देना पड़ेगा और देन आपको एक ट्रिप करनी है। आप सारे काम अगर हर एक चीज़ की टेंशन लोगे तो आपका जो वर्कलोड है वो भी बढ़ेगा और आपका स्ट्रेस बढ़ जाएगा, ठीक है। तो कुछ चीज़ों को कहते हैं ना, लेट गो करना सीखो। लेट गो करने का भी एक कॉन्सेप्ट है जो आपको बिल्कुल सीखना पड़ेगा। ऑल द टाइम सारी चीज़ें कैरी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और कभी-कभी कुछ चीज़ों पर काफ़ी ज़्यादा focus करना पड़ सकता है क्योंकि हेल्थ इश्यूज दिख रहे हैं। आप मोस्ट ऑफ द टाइम आप टायर्ड दिख रहे हो, वीक दिख रहे हो, थके थके से फील हो रहा है आपको, ठीक है। तो ये इन इन चीज़ों से अपने आप को अगर रिलीज़ कराना है, इन चीज़ों को ख़त्म करनी है अपनी लाइफ में, तो आपको थोड़ा एक्टिव रहना पड़ेगा। एक्टिव रहने के लिए जो भी चीज़ें कर सकते हो, चाहे योगा करिए, चाहे मॉर्निंग वॉक करिए, चाहे जिम ज्वाइन कर लीजिए, लेकिन प्लीज़ कुछ ना कुछ एक्टिविटी तो आपको करनी ही पड़ेगी। बहुत सारा पानी पीजिए, ठीक है। पानी बहुत पीना है आपको, और ये पानी जो है वो सच में आपके स्ट्रेस को भी कम करेगा, आपकी स्किन को अच्छा करेगा। और इसी के साथ साथ गाइज मुझे लगता है कि अगर आप आ, विश्वास रखें देवी माँ पे तो आपके पास जजमेंट भी आ रहा है, ठीक है। गाइज यहाँ पर जो चीज़ें मैं देख पा रही हूँ, अगर आप ना गौरी माँ की पूजा पाठ करना शुरू कर दें। पूजा पाठ का मतलब ये नहीं है, देखिए आपकी श्रद्धा के अकॉर्डिंग है, जैसे आप करना चाहते हैं आप उस तरीके से कीजिए। अगर आप गौरी माँ की प्रार्थना करें, उनका चैंट करें या फिर उनके उन उन्हों से बातें करें, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रही हूँ उनके लिए फास्ट रख लो या फिर आप दिन रात पूजा पाठ में लगे रहो, ये कॉन्सेप्ट मेरा कहने का नहीं है। दिल से याद करना है, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि आप कुछ अच्छा कर सकते हैं लोगों के लिए, नीडी पर्सन के लिए, तो आप वो चीज़ें भी करना शुरू कर दीजिए। और गौरी माँ की जितनी ज़्यादा आप पूजा पाठ करेंगे, यानी कि उनको दिल से याद करेंगे, ठीक है, उनसे बातें करेंगे, उनके लिए खुद को और अपने आप को अच्छा बनाएंगे, तो मुझे लगता है जल्दी ही जजमेंट आपको आपको मिल जाएगी। क्योंकि जिन लोगों की लाइफ में डिले हो रहा है, जिन लोगों की लाइफ में जजमेंट नहीं आ रही है, तो यस आपको ना अप्रोच की ज़रूरत है। तो यहाँ पे गौरी माँ की अगर आपने उनसे मदद मांगी तो हो सकता है कि जजमेंट आपको जल्द से जल्द मिल जाए। गौरी माँ, काली माँ एक ही हैं गाइस, एक ही हैं दोनों, दोनों के एक ही रूप है। जब गौरी माँ के लिए मैंने इसीलिए कहा है क्योंकि काली माँ का जो स्वरूप है वो वो जब उन्हें गुस्सा आता है तो गौरी माँ काली माँ के रूप को ले लेती हैं, ठीक है। तो इसीलिए आपको शांत वाले स्वरूप से ही आपको चैंटिंग करनी है, प्रार्थना करनी है, ठीक है। और फिर वो आपकी मैनिफेस्टेशन में आपको सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ें मैं देख रही हूँ क्योंकि अगर आपको सच में जजमेंट चाहिए तो आप करिए। जिन लोगों ने अभी ऐसे सावन गया है तो आपने व्रत वगैरह रखे होंगे, उसका भी रिजल्ट आपको मिल जाएगा, वहाँ से भी जजमेंट आते हुए दिख रही है। लेकिन अभी आप थोड़ा कंटिन्यू रखिए, ठीक है। चाहे आप ना एफर्मेशन बोल दीजिए और उसमें गौरी माँ को याद कर लीजिए, ठीक है। गौरी माँ को गौ, गौरी माँ से आप बातें बोलिए, एफर्मेशंस बोलिए। जहाँ हम यूनिवर्स को थैंक यू बोलते हैं वहाँ आप गौरी माँ को थैंक यू बोलिए। गौरी माँ से बोलिए कि आप इस तरीके से बोलिए कि आ, आ, मेरे पार्टनर, जो भी चीज़ आपको मैनिफेस्ट करनी है, चाहे जॉब है, स्टडी है या कोई रिलेशनशिप है, मैं रिलेशनशिप से रिलेटेड बता रही हूँ क्योंकि आपके ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके लव लाइफ से लेकर ही हैं। आपको बोलना है कि आ, गौरी माँ के आशीर्वाद से मेरे पार्टनर ने मुझे कांटेक्ट कर लिया है और हम दोनों बहुत अच्छे से बात कर रहे हैं और हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं और आगे भी बहुत कुछ अच्छा हो रहा है हमारी ज़िंदगी में। तो इतनी सारी खुशियाँ देने के लिए गौरी माँ आपको बहुत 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 थैंक यू दिल से, ठीक है। और इतना बोलने के बाद आप जो भी अपने अंदर इम्प्रूवमेंट लेकर आ सकते हैं, जो भी अच्छे काम कर सकते हैं, वो आप करने शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो यहीं से ही आपको आपका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। बाकी तो काली माँ आपको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करा रहे हैं। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का आना, इसका मतलब है कि आप मेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गए हैं और आपके अंदर कॉन्फिडेंस तो आ रहा है, लेकिन कुछ हेल्थ इश्यूज भी दिख रहे हैं, तो वो आपको ठीक करने पड़ेंगे। एक्सरसाइज कीजिए, पानी बहुत ज़्यादा पीजिए, ये तो आपको करना ही करना है। बाकी जो भी चीज़ें आपके अंदर भी ना कुछ अभी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको खुद को नहीं पता है, ठीक है, वो चीज़ें भी अभी रिवील होगी। तो यस, यहाँ पर काली माँ आपको सपोर्ट करेंगे। काली माँ आपके सामने कुछ चैलेंजेस लेकर आ जाएंगे गाइस, मुझे ऐसा यहाँ पर फील हो रहा है कार्ड्स को देखकर। तो उन चैलेंजेस से घबराना नहीं, क्योंकि अगर काली माँ वो चैलेंजेस आपकी लाइफ में लेकर आ रहे हैं तो वो सपोर्ट भी भेजेंगे और आपको और ज़्यादा एनहांस कराने में आपकी मदद करेंगे, ठीक है। बाकी तो गाइस देखो, बहुत हद तक ना यहाँ पर आर्की एंजल्स जो आए हैं ये आपकी जर्नी बता रहे हैं मुझे, आपके सामने सच्चाई धीरे धीरे आ रही है और आप आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी हो गई है कि क्यों आपकी लाइफ में क्या क्या जो जो भी चीज़ें अब तक हुई हैं वो क्यों हुई हैं, किस लिए हुई हैं, क्या रीज़न था, वो आप समझ पाते हैं आप। इसी के साथ साथ लेडी नाडा बता रहे हैं कि आपकी हार्ट अवेकनिंग भी हो रही है। जिन लोगों से आप प्यार नहीं करते थे क्योंकि उन्होंने आपके साथ अच्छा नहीं किया था, उनके लिए भी अब आपके दिल में प्यार मोहब्बत आ रही है, तो आपकी हार्ट अवेकनिंग भी हो रही है। अब आप अपने डिवाइन लव को एक्सेप्ट कर रहे हैं। बाकी यहाँ से मर्करी आपसे कह रहे हैं कि आपको ओपन कम्युनिकेशन रखना पड़ेगा अपने डिवाइन के साथ, ठीक है। और तभी आपके जो चेस्ट पर एक वेट है वो हटेगा और आप प्यार से बोलेंगे और प्यार से ही सुनेंगे।
मदर मैरी आपसे कह रहे हैं let go of the need to be right. ये तो चीज़ आप अडॉप्ट कर ही रहे हो कि आपको खुद को साबित करने के लिए बहुत सारी चीज़ें किसी को भी नहीं कहनी है, बिकॉज आपके गॉड जानते हैं कि आप कितने सही हैं, कितने कहाँ गलत हैं। तो आपको अगर अच्छा बनना है तो डिवाइन के लिए बनिए, किसी भी चीज, किसी भी पर्सन को आपको प्रूव कर कर दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डिवाइन की आई आप पर ऑल द टाइम है और काली माँ का सपोर्ट है आपके पास। तो healing, mother healing is possible at this time. तो मदर हीलिंग काली माँ डेफिनेटली गाइज आपकी हीलिंग के लिए जो भी सपोर्ट बन रहा है वो आपके लिए भेज रहे हैं। इतना इंपॉर्टेंट मैसेज भेज दिया कि कैसे एफर्मेशन बोलना है गौरी माँ को याद कर कर। तो ये सच में बहुत ही बहुत ही पावरफुल एफर्मेशन है, आपको बोलना चाहिए। दिन में कम से कम पाँच बार तो बोलिए, क्योंकि पाँच मिनट के लिए भी पाँच बार बोल दोगे तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है अगर आप चाहते हैं। लेकिन इस एफर्मेशन को बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ और एक विश्वास के साथ आपको बोलना है। और इस, इसको बोलने के बाद आप जो अपने अंदर अच्छा चेंज लेकर आना चाहें एक्स्ट्रा, वो आप लेकर आइए, ठीक है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। एक कार्ड और निकालते हैं यहाँ से। और इन या psychic insight, your third eye is open. आपकी थर्ड आई ना बिल्कुल ओपन हो चुकी है गाइस। तो अपनी थर्ड आई जब ओपन हो गई है तो डेफिनेटली ट्रुथ जो है, सच्चाई है, वो आपके सामने आएगी। यहाँ से आया भी था ये मैं, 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 मैसेज। एंड फॉलो योर इंट्यूशन। तो अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना है आपको राइट नाउ, क्योंकि इंट्यूशन के थ्रू ही डिवाइन आपसे बात कर रहे हैं। तो आप अपनी इंट्यूशन फॉलो कीजिएगा। टाइम टू रिलैक्स, और थोड़ा रिलैक्स फील कीजिए, अपनी हेल्थ वगैरह पर फोकस कीजिए। बाकी अदर टेंशन जो एक साथ हर चीज़ को सोचने की जो एक बीमारी आपने पाली हुई है उसको बिल्कुल स्किप कर दें। और uh, आपकी लाइफ में आप ये सोच के चलिए कि बहुत ज़्यादा लेट नहीं हो रहा है, तो do not hurry, you are watched and over, you are watched over and will be looked after. तो डिवाइन आपको देख रहे हैं, आपकी जर्नी को समझ रहे हैं, तो इसलिए रिलैक्स फील कीजिए, बिकॉज ब्लेसिंग्स हैं। आप कर्मा कीजिए, लेकिन ऑल द टाइम सिर्फ काम काम के बारे में सोचना और बाकी चीज़ों के बारे में ना सोचना, और ये सोचना कि अगर मैंने कोई अदर एक्टिविटी करी तो मेरा ये काम रुक जाएगा, ऐसे हो जाएगा, वैसे, इतने सारे क्वेश्चंस माइंड में मत लाओ। कभी कभी रिलैक्स फील भी करो, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एक मैसेज है आपके लिए, तभी आपका हेल्थ सही रहेगा, वरना तो हेल्थ इश्यूज बढ़ रहे हैं आपके, ठीक है। तो गाइज यस, um, बहुत ही इंपॉर्टेंट और मेज, uh, मे, मेजर गाइडेंस यहाँ पर पता चली है। तो आप जितना हो सके खुद को इम्प्रूव करने की कोशिश करें, खुद की लाइफ में पॉजिटिविटी लेकर आएं। जजमेंट बहुत जल्दी आपकी लाइफ में आएगा और ये न्यू बिगिनिंग भी आपकी लाइफ में हो जाएगी। नए तरीके से एफर्मेशंस बोलिए, ठीक है। होप है कि हर चीज़ अच्छी हो जाएगी आपकी लाइफ में, तो जितना हो सके पॉजिटिविटी के साथ ही आप आगे बढ़िए। Okay, this is your reading guys. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।